दोस्तों बिल्गेट्स कहते हैं आप गरीब पेदा हुए इसमें आपकी कोई गलती रही लेकिन अगर आप गरीब ही मर गए तो बेशक इसमें आपकी गलती है बिल्गेट्स कहते हैं कि मैं एक्जाम्स के कुछ सब्जेक्ट में फेल हो गया और मेरे बाकी सारे दोस्त उस सब्जेक्ट में पास हो गए जो पास हो गए वहाँ सब मेरी कमपनी में काम करते हैं और मैं उस कमपनी का मालिक हूँ दोस्तो रतन टाटा कहते हैं मैं सही निर्णे लेने में विश्वास नहीं करता, मैं निर्णे लेता हूँ और फिर उसे सही सावित कर देता हूँ दोस्तों सामी विवे का नंद कहते हैं एक विचार लो, उस विचार को अपना जीवन बना लो उसके बारे में सोचो, उसके सपने देखो, उस विचार को जीओ अपने मस्तिक्ष, मास पेशियो, नसो, शेर के हर इस्से को उस विचार में डूप जाने दो और बाकि सबी विचारों को कीनारे रख दो यही सफल होने का सबसे अच्छा तरीका है जिन्दगी का रास्ता बना बनाया नहीं मिलता स्वेम को बनाना पड़ता है जिसने जैसा रास्ता बनाया है वेसी उसको मन्जिल मिलती है दुनिया मजा कुड़ाए या तिरसकार करे उसकी परवा किये बिना मनुश्य को हमेशा अपना करतव विकर्म करना चाहिए दोस्तो वारेन बफेट कहते हैं मुझे हमेशा से ही यह यकीन था कि मैं अमीर बनने जा रहा हूं मैंने कभी भी इस पर एक मिनिट भी शक नहीं किया और दोस्तो वारेन बफेट कहते हैं मैं साथ फूट की दूरी को नहीं देखता मैं बस एक फूट की दूरी को देखता हूं और उसे में पार कर लेता हूं आपको भी अपनी जिन्दगी में सो वज़ा नहीं चाहिए बस एक ही वज़ा चाहिए उस काम को करने के लिए जो काम आप करना चाहते हैं और जिन्दगी में सफल होने के लिए ज़्यादा नहीं बस एक ही मकसद काफी है दोस्तो डॉक्टर एपी जब्दुल कलाम कहते हैं मैं एक हैंसम इंसान नहीं हूँ लेकिन मैं अपना हैंड हर उस इंसान के हाथ में दे सकता हूँ जिसको मेरी जरुवत है सुन्दता रदय में होती है चेहरे में नहीं अपनी पहली सफलता के बाद कभी भी विश्राम न करें क्योंकि अगर आप दुसरी बार फेल हो गए तो बहुत से होट यह कहने के इंतिजार में होंगे कि आपकी पहली सफलता तो केवले एक तुका थी इससे पहले कि आपकी सपने सच हो आपको सपने देखने होंगे दोस्तो गुनिश साल के एक छोटी सी उम्र में कोई इंसन क्या कुछ नहीं कर सकता जवाबे बहुत कुछ और कुछ एसा ही कर दिखाया मार्क जकरबरक ने जब उन्होंने छोटी सी उम्र में अपने दोस्तों क साथ मिलकर फेस्बुक बना डाली और मार्क जकरबर कहते हैं वो सवाल जो मैं लगबग हर दिन अपने आपसे पुश्टा हूँ क्या हूँ मैं सबसे जरूरी काम कर रहा हूँ जो मैं कर सकता हूँ दोस्तों मार्क जकरबर कहते हैं कि बेतर होगा कि आप कोशिश करें और असफल हो जाएं बजाए इसके कि आप कुछ भी ना करें और चायना के सबसे अमीर इंसान और अली बाबा कंपनी के फाउंडर जेकमा कहते हैं आज बुरा है कल उससे भी बुरा होगा लेकिन परसो आपकी चीत होगी और मुहमद अली कहते हैं मैं ट्रेनिंग के हर एक मिनिट से नफरत करता था लेकिन मैंने अपने आप से कहा हार मत मानो अभी सेलो और बाकी की पूरी जिंदगी एक चेम्पियन की तर जीयो मुहमद अली कहते हैं मैं सबसे महान हूँ मैंने ये तब कहा था जब मुझे पता था कि मैं कुछ भी नहीं हूँ एक महान चेम्पियन बनने के लिए आपको इस बात में यकिन करना होगा कि आप सरोष रेष्ट हैं अगर नहीं हैं तो होने का दिखावा करिए आप सरेष्ट हैं दोस्तों मुहमद अली कहते हैं चेम्पियन जीम में नहीं बना जाते हैं चेम्पियन किसी ऐसी चीज में बना जाते हैं जो उनके बीतर कहीं होती है एक desire, एक dream, एक willpower, एक skills उनके अंदर होनी चाहिए लेकिन willpower, skills से भी ज़्यादा ताकतवर होनी चाहिए वो सामने कड़े पहार नहीं है जो आपको ठका देते हैं बलकि आपके जूतों में पड़े कंकड़े जो आपको ठका देते हैं दोस्तों उम्मीद करूँगा कि आपको वीडियो पसंद आया होगा एसे और भी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीज़े चैनल को और दबाए बेल आइकन को मैं आपसे मिलूँगा अक लिए वीडियो में जई हिन जई भारत